जिगरी यार के लिए वो कुछ भी करेंगे, ये बात मैं किसके लिए कह रहा हूं आगे आपको पता चल जाएगी। लेकिन आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अमेरिकी अरबपति व्यवसायी Elon Musk और रिलायंस ग्रुप के चेयरमैन जियो के स्वामी मुकेश अंबानी के बारे में। लेकिन इस वीडियो में खासकर केंद्र बिंदु होने वाले हैं Elon Musk और उनकी कंपनी Starlink. Starlink का नाम आपने खूब सुना होगा, हम उस पर चर्चा जरूर करेंगे, क्योंकि दरअसल मोदी सरकार ने हाल फिलहाल में ही Elon Musk को लंबा तगड़ा झटका दे दिया है। यानी कि जो उनकी Starlink कंपनी भारत में आने वाली थी, ब्रॉडबैंड के माध्यम से इंटरनेट सेवाएं देने वाली थी, सैटेलाइट के माध्यम से हमें इंटरनेट सेवाएं प्रदान करने वाली थी, उसको अब मोदी सरकार ने बैन कर दिया है। यानी कि Starlink की सेवाएं अब भारत में नहीं आएगी। अब ये झटका किसके लिए दिया है मोदी सरकार ने, यह बात भी क्लियर होने लगी है। वैसे भारत सरकार बहुत सारे तर्क दे रही है कि हमने इस इसलिए Elon Musk की कंपनी की जो Starlink की सेवाएं उस पर पाबंदी लगाई है, ये जो नियम शर्तें वो पूरी नहीं कर रही थी, तमाम तरह की बातें मोदी सरकार कर रही है। लेकिन हकीकत Elon Musk को भी पता है, देश की जनता भी जान रही है कि मोदी सरकार ने यह कदम क्यों उठाया है। तो चलिए हम विस्तार से चर्चा करें, उसके पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो, वीडियो पहली बार देख रहे हो, तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और मर्जी हो तो इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। चलिए बात कर लेते हैं Starlink की। तो दरअसल मैं आपको पहले क्लियर कर देना चाहता हूं कि अगर Starlink यानी कि जो Elon Musk की एक सेवा है आ, नेट की, इंटरनेट प्रदान करने की, उसके टेक्निकल रूप को जाने, टेक्निकल रूप में हम बात करें तो शायद हो सकता है कि आपको समझने में प्रॉब्लम आ जाए और मुझे भी समझाने में दिक्कत हो सकती है। इसलिए हमने सोचा क्यों ना आपको बिल्कुल सीधी सादी भाषा में पूरा मामला क्लियर कर देते हैं। ये जो लोचा चल रहा ना कि Starlink पर भारत सरकार बैन लगा रही है और अंबानी साहब का जियो फाइबर आने वाला है, उसके पहले इस तरह का केस होने वाला है, तो वो कहानी लंबी चौड़ी है। तो चलिए मैं अपने ही तरीके से अपने अंदाज में समझा देता हूं। तो पहले हम मुकेश अंबानी की हल्की सी बात कर लेते हैं, क्योंकि दरअसल जियो फाइबर का हो हल्ला आप काफ़ी ज़्यादा सुन रहे होंगे कि अंबानी बंधु जियो फाइबर लेकर आ रहे हैं, कई सारे शहरों में आ भी चुका है, लेकिन गांव खेड़ों में भी वो लाने वाले हैं। उन्होंने केबल बिछा दी है, कनेक्टिविटी दे दी है, फलाना ढिकाना चिंकाना, स्पीड की बात कर ली है कितनी स्पीड मिलने वाली है। लेकिन जैसे ही Elon Musk ने यह घोषणा की थी कि हम भारत में Starlink के माध्यम से यानी कि सैटेलाइट के थ्रू इंटरनेट की सेवाएं देने वाले हैं। ब्रॉडबैंड के माध्यम से लोगों तक पहुंच हम बनाएंगे, हमें टावर नेटवर्क की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हमारा सीधा संपर्क सैटेलाइट से होगा। जैसे ही Elon Musk की ये घोषणा हुई, ऐलान हुआ, तो दरअसल असर पड़ने लगा मुकेश अंबानी साहब को। मुकेश अंबानी को कहीं ना कहीं डर लगने लगा, चमकने लगा, क्योंकि उनका साम्राज्य लूट सकता था, पिट सकता था, उनकी दुकानदारी बंद हो सकती थी, क्योंकि मुकेश अंबानी ने अनाप शनाप धन खपाया है जियो फाइबर के चक्कर में। यानी कि गांव खेड़ों में भी उन्होंने अपनी केबल बिछाई है, नेटवर्क लगाए हैं और जियो फाइबर का वह कनेक्शन भी बांट रहे हैं, लेकिन अभी कई सारे शहरों में नहीं आए। हमारे इधर की बात करें तो भैया यहाँ पर तो फोर जी की स्पीड भी नहीं मिलती है, उनका नेटवर्क जो है वो टू जी की स्पीड हमें देता है। तो हम तो खुद परेशान हैं, हम तो सोच रहे थे दो हज़ार बाईस तक अगर Starlink आ जाएगा तो भले थोड़ा महंगा पड़ेगा, लेकिन हम उनकी सेवा लेंगे, क्योंकि Starlink की जो स्पीड बताई जाती है वो 300 सौ एमबीपीएस के बीच में बताई जाती है। तो दरअसल अंबानी साहब घबराने लगे, क्योंकि Starlink 2022 में आने वाली थी सेवाएं, ब्रॉडबैंड के थ्रू गांव-गांव में पहुंचने वाले थे, और खासकर Elon Musk ने तो ये घोषणा की थी कि भारत के हम गांव खेड़ों में पहुंच बनाएंगे। यानी कि जहां नेटवर्क नहीं है, जहां फाइबर बिछा हुआ नहीं है, जहां केबल वेबल कुछ भी नहीं है, वहां पर भी जो Elon Musk की कंपनी है Starlink, वो अपने ब्रॉडबैंड के माध्यम से, अपना डिश के माध्यम से, यानी कि जो डिश एंटीना होता है इसके माध्यम से आप तक पहुंचने वाली थी। आपको बहुत शानदार नेटवर्क स्पीड वो देने वाली थी Starlink company. तो अंबानी को डर सताने लगा, चमकने लगे, कहीं ना कहीं जुगाड़ भिड़ाने लगे कि यार अगर Elon Musk ने अपने Starlink भारत में उतार दिया और आ गई तो फिर हमारी तो हालत ख़राब हो जाएगी। इसलिए दरअसल <laughs> आगे की कहानी आप समझ जाइएगा, मोदी सरकार ने कदम उठाया। 26 नवंबर के बीच की बातचीत है ये, मतलब बात है ये कि अमेरिकी अरबपति Elon Musk की इंटरनेट कंपनी Starlink की सेवाओं पर पाबंदी लगा दी गई है। अब ये क्यों पाबंदी लगाई है, इसके पीछे मोदी सरकार तर्क भी दे रही, उन तर्कों पर भी हम बात करेंगे, लेकिन पहले आपको और चीज समझा देते हैं। Starlink मस्क की जो कंपनी है स्पेस एक्स की एक इकाई है जो लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट के जरिए इंटरनेट सेवाएं उपलब्ध करवाती है, कई सारे देशों में करवा भी रही है, भारत का नंबर अब था। समाचार एजेंसी जो राइटर्स है उसने लिखा है और बीबीसी ने खबर भी छापी है कि केंद्र सरकार ने एक बयान जारी करते हुए कहा है कि Starlink को भारत में तत्काल प्रभाव से इंटरनेट सेवाएं बुक करने एवं सेवाएं देने से रोक दिया गया है। यानी कि ऐसी भी जानकारी आई कि जो Starlink है वो खूब प्रचार कर रहा था भारत में, अपनी इंटरनेट सेवाओं की कह सकते हैं कि ब्रोशर छप चुके थे, एड आने लगे थे। तो भारत सरकार उन तमाम तरह से एड से और ब्रोशर जो छप चुके थे, विज्ञापन जो चल रहे थे, उनसे परेशान थी, क्योंकि दरअसल मोदी सरकार का कहना है कि Starlink कंपनी ने हमसे परमिशन तो ली है, लेकिन अभी उन्हें ये जो है लाइसेंस नहीं मिला है, यानी कि लाइसेंस नहीं है तो आप इस तरह की सेवाएं नहीं दे सकते हो। भारत सरकार ने यह भी कहा है कि जो सैटेलाइट के माध्यम से इंटरनेट सेवाएं Starlink देने वाली थी, उसने सिर्फ कहीं ना कहीं अभी रजिस्ट्रेशन करवाया है, लेकिन उन्हें मान्यता नहीं मिली है, उनका कहीं ना कहीं लाइसेंस अभी क्लियर नहीं हुआ, इसलिए अभी हम इस तरह की सेवाओं पर रोक लगा रहे हैं। इस तरह की सेवाओं को हम अभी देश में नहीं आने देंगे जब तक उन्हें लाइसेंस नहीं मिलता है, जब तक हमारी सेवा शर्तें हैं, जब तक हमारे नियम कायदे उनको फॉलो अगर Elon Musk की कंपनी नहीं करेगी तो हम उन्हें यहाँ पर लाइसेंस नहीं देंगे। और सबसे बड़ी बात, जैसे ही Elon Musk ने घोषणा की थी कि हम भारत में Starlink लेकर आने वाले हैं, तो अभी तक ऐसा बताते हैं कि 5000 से ज़्यादा लोगों ने एडवांस बुकिंग भी करवा ली थी कि हमें भैया Starlink की सेवाएं चाहिए, Starlink जैसे आए पहले हमें ज़रूर उनकी सेवाएं उपलब्ध करवाएं। ये जानकारी खुद Starlink company के कंट्री डायरेक्टर संजय भार्गव ने बताया और उनकी सेवाओं के इस्तेमाल के लिए अभी भी एडवांस बुकिंग चल रही थी, लेकिन अब जैसे ही सरकार ने रोक लगा दी उसके बाद कहीं ना कहीं उन्होंने कह सकते हैं कि अपने कदम पीछे खींच लिए हैं। और पीछे खींचने के बाद भारत सरकार ने यह भी कहा है कि भैया इस तरह से कोई भी एडवांस बुकिंग मत कीजिए, इस तरह से कोई भी पैसे Starlink को मत पे कीजिए, हमने अभी इस पर पाबंदी लगा दी है, बैन लगा दी है, उनके विज्ञापनों से, उनके ब्रोशर से, उनके जानकारियों से बचने की कोशिश कीजिए। Starlink का लक्ष्य था कि दिसंबर 2022 से कह सकते हैं 2 लाख डिश टर्मिनलों से ब्रॉडबैंड नेट सेवाएं शुरू करने का, लेकिन अब वो सपना Elon Musk का कहीं ना कहीं चूर होता हुआ नजर आ रहा है। अब ये रोक क्यों लगाई, इस पर भी एक हल्की सी बात कर लेते हैं। तो सरकार का कहना है कि Starlink की सैटेलाइट सेवा देने पर इसलिए पाबंदी लगाई है क्योंकि अभी तक कंपनी को इस तरह सेवा देने का लाइसेंस नहीं मिला है, यानी कि बिना लाइसेंस से किसी भी देश में, नहीं खासकर हमारे देश में, सैटेलाइट सेवाएं देने पर पाबंदी हम लगा रहे हैं। यानी कि हम सैटेलाइट से डायरेक्टली ब्रॉडबैंड सेवाएं, इंटरनेट की सेवाएं देने पर पाबंदी इसलिए भी लगा रहे हैं क्योंकि दरअसल अभी उन्हें लाइसेंस मिलना बाकी है। जब लाइसेंस मिल जाएगा, हमें जो सेवा शर्तों को मान लेंगे, उसके बाद हम सोचेंगे। तो फिलहाल तो ये पूरा मामला हो गया है, है ना, यानी कि Elon Musk को धक्का लगा है।
अब ये धक्का क्यों लगा है, इसके पीछे की कहानी आप क्लियर समझ गए होंगे। यानी कि मित्रता का फर्ज तो साहेब बहुत अच्छे से निभाते हैं। अब जब इस तरह का पूरा कांड हो गया है, इससे हमारे देश की छवि खराब हो रही है। क्योंकि वोडाफोन के बारे में आपको पता होगा, एक बार उनका स्टेटमेंट आया था, कहा था कि अंबानी जो हैं, यानी कि जियो वाले मुकेश अंबानी साहब, वो कहीं ना कहीं कंपटीशन ख़त्म कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं सरकार जो है वो फैसले अंबानी के हित में देती है, सरकार सपोर्ट करती है, इसलिए हम जैसे जो टेलीकॉम कंपनियां वो डूब रही है, ख़त्म हो रही है। तो आप मामला समझ सकते हो कि पूरी दुनिया में हमारी छवि ऐसी खराब होती जा रही है कि भारत में मोनोपोली हावी होती जा रही है। पूरी दुनिया मोनोपोली के खिलाफ लड़ रही है, चाहे चाइना ले लो, अमेरिका ले लो, जापान ले लो, या फिर आप कह सकते हैं कि ब्राज़ील ले लो, जर्मनी ले लो, तमाम दुनिया ये चाहती है कि उनके देश में मोनोपोली हावी ना हो, एक अधिकार मार्केट में ना हो, कम से कम लोग पूरे देश को ना चलाएं, बहुत सारे लोगों को प्रतिस्पर्धा में भाग लेने का मौका मिले, उन्हें भी देश में अपनी सेवाएं देने का मौका मिले। लेकिन हमारे देश।